हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? तो स्टार्ट करते हैं एक न्यू टॉपिक Pythagorean triplet. इसको जानने से पहले हम थोड़ा सा रिकैप्चुलेट करेंगे pythagoras theorem के बारे में। pythagoras theorem क्या होती थी? जो कि अप्लाई होती है हमेशा एक राइट एंगल, मतलब एक ट्रायंगल जिसके अंदर 90 डिग्री का एंगल हो। और पाइथागोरस की थ्योरम क्या होती थी कि हाइपोटेनियस का square is equal to perpendicular square plus base square. यह होती थी हमारी pythagoras theorem. तो उसी से ही रिलेटेड है हमारी Pythagorean triplet. सबसे पहले मैं pythagoras theorem बताता हूं। अगर हमारा ये कोई एक राइट एंगल ट्रायंगल है और हाइपोटेनियस की वैल्यू हमको 5 गिवन है, पाइथागोरस की वैल्यू हमको 3 यूनिट गिवन है और बेस की वैल्यू हमको 4 यूनिट गिवन है। यूनिट में आप सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर कुछ भी रख लीजिए। तो चलिए, तो होता क्या था, हाइपोटेनियस का स्क्वायर मतलब 5 का square is equal to perpendicular square मतलब 3 का स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर। 5 का स्क्वायर क्या होता है 25 इज इक्वल टू 3 का स्क्वायर 9 प्लस 4 का स्क्वायर 16। तो 25 is equal to 9 plus 16 25। ये होती थी pythagoras theorem कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर हमारा परपेंडिकुलर और बेस के स्क्वायर के बराबर होगा। तो हमने देखा इसमें नंबर ऑफ सेट क्या बना हमारी, हाइपोटेनियस 5 सेंटीमीटर मतलब 5 यूनिट, बेस 4 और हमारा परपेंडिकुलर 3। इसी सेट को बोलते हैं Pythagorean triplet. इस सेट को कि जो सेट हमारा नंबर ऑफ सेट जो हमारे ट्रायंगल की साइड्स हैं और वो हमारी इस pythagoras theorem को क्या करती हैं, सेटिस्फाई। मतलब हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस क्या होती है, लॉन्गेस्ट साइड ऑफ ट्रायंगल, तो इसमें सबसे बड़ा नंबर 5, तो देखिए हाइपोटेनियस 5 है। परपेंडिकुलर बेस कुछ भी हो सकते हैं। अगर मैं इस परपेंडिकुलर की जगह 4 रखता और इस बेस की जगह 3 रखता, आंसर तभी भी यही होता क्योंकि दोनों प्लस में है। चलो एक सेट और बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल एक सेट है हमारा 6 8 10। अब देखिए इसको देखते ही अगर ये सेट हमारा Pythagorean triplet का है तो ये pythagoras theorem को क्या करेगा हमारा, सेटिस्फाई। और उसको देखते ही हमको पता लग जाना चाहिए सबसे बड़ा नंबर ये है, तो ये होगी हमारी हाइपोटेनियस। तो देखते हैं क्या Pythagorean triplet का सेट है या नहीं। Pythagorean triplet वो नंबर ऑफ सेट जो हमारे ट्रायंगल मतलब हमारा pythagoras theorem को सेटिस्फाई करे। और ये सब होते क्या है, हमारे ट्रायंगल की साइड्स। तो एक बार चेक करते हैं लॉन्गेस्ट साइड क्या है, 10 का square is equal to perpendicular base, कुछ भी ले लो, चाहे तो उसको परपेंडिकुलर ले लो या इसको बेस को, या इसको बेस ले लो इसको परपेंडिकुलर, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो 8 स्क्वायर प्लस 6 स्क्वायर, 10 का स्क्वायर क्या होता है 100 इज इक्वल टू 8 का स्क्वायर 64, 6 का स्क्वायर 36, तो 100 is equal to 64 plus 36 100। तो हाँ, ये हमारा सेट Pythagorean triplet का है।
अब ये बात पता कैसे लगाई जाए? फॉर एग्जाम्पल हमको गिवन होता सिर्फ सिक्स और पूछा जाए अगर सिक्स किसी राइट एंगल ट्रायंगल का साइड है तो बताइए इसके Pythagorean triplet क्या होंगे और दो साइड क्या होगी। तो इसके बारे में हम एक Pythagorean triplet के फॉर्मूले के बारे में जानना चाहेंगे। तो चलते हैं इसके फॉर्मूले की तरफ। इसका Formula होता है two m square plus m square minus one का whole square is equal to m square plus one का होल स्क्वायर। मतलब जो हमारी ये वाली वैल्यू है ये रिप्रेजेंट करती है हमारे हाइपोटेनियस को, ठीक है। और जो ये वाली है ये परपेंडिकुलर, ये बेस, या फिर ये बेस, सॉरी ये हमारा पर, और या फिर ये परपेंडिकुलर, चाहे तो ये परपेंडिकुलर होगा ये बेस या ये परपेंडिकुलर होगा ये बेस, उससे फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि दोनों प्लस में है। तो ये हमारा Formula है किसका, Pythagorean triplet को निकालने का। टू एम का whole square plus m square minus one का whole square is equal to m square plus one whole square. तो जो ये होल स्क्वायर लगा है भाई, हमारा pythagoras theorem क्या होती थी? pythagoras theorem होती थी अगर ये हाइपोटेनियस है तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर क्या होता है, परपेंडिकुलर के स्क्वायर और बेस के स्क्वायर के बराबर। तो अगर मैं इसको, इस फॉर्मूले को इसके साथ रिलेट करूं तो हाइपोटेनियस का होल स्क्वायर, तो अगर मैं खाली हाइपोटेनियस की बात करूं तो वो क्या होगी भाई, इस स्क्वायर को मत देखो क्योंकि हाइपोटेनियस का स्क्वायर है, पर हम खाली हाइपोटेनियस की बात कर रहे हैं तो ब्रैकेट के अंदर वाला m square plus one. Perpendicular को क्या हमारे प्रेजेंट करेगा, होल स्क्वायर मत देखो, खाली अंदर का देखो, एम स्क्वायर माइनस वन और बेस को टू एम। तो ये हमारे तीन सेट को बताने वाले Formula है क्या, two m, m square minus one, m square plus one. ये हमारे ट्रिपलेट को बताने का Formula है और ये हमेशा प्लस वाला किसको प्रेजेंट करता है, हाइपोटेनियस को। चलो तो मैं बताता हूं अब क्वेश्चन किस तरह आएगा। और ये हाँ, अब आप पूछोगे ये एम क्या है, तो भाई एम क्या है, एनी नेचुरल नंबर, कोई भी natural number, m is equal to any natural number, कोई भी नेचुरल नंबर भाई, zero one two, sorry whole zero तो होल नंबर हो गया, जीरो सॉरी सॉरी नेचुरल मतलब जो वन से स्टार्ट होते हैं, वन टू थ्री इनफाइनाइट तक कोई भी नंबर एम की वैल्यू हो सकती है। अब इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन आएगा कि भाई अगर कोई एम की वैल्यू हमारी सिक्स है, वही क्वेश्चन कर लेते हैं, अगर एम की वैल्यू हमारी सिक्स है तो बताओ हमारे Pythagorean triplet का सेट क्या आएगा। एम की वैल्यू बताइए, ये Pythagorean triplet में एम की जो वैल्यू है वो कभी भी नहीं मिलेगी सेट में। कैसे बताता हूं, एम की वैल्यू सिक्स है तो टू एम की वैल्यू क्या हुई, टू इंटू सिक्स, ये हुई हमारी ट्वेल्व। और m square minus one, m की वैल्यू क्या है सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर माइनस वन, सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स से वन गया हमारा थर्टी फाइव। और एम स्क्वायर प्लस वन क्या होता है हमारा, Six square plus one is equal to six का square thirty six plus one is equal to thirty seven. तो हमारा सेट निकल के क्या आया? हमारा सेट निकल के आया twelve comma thirty five comma thirty seven. और जो ये थर्टी सेवन है ये प्रेजेंट करेगा हमारा हाइपोटेनियस, या तो ये परपेंडिकुलर होगा या ये, और दूसरा वाला बेस होगा। तो हमारा सेट निकल के आया ये m की वैल्यू गिवन के बाद। अब चेक करते हैं कि सच में Pythagorean triplet है, मतलब क्या सच में ये हमारे पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करते हैं। तो भाई करने का तरीका, चाहे तो इस फॉर्मूले में पुट कर लो जो ये आपको Formula दिख रहा है m की वैल्यू, चाहे अपने पाइथागोरस में पुट कर लो, दोनों दिखाता हूं। अगर ये हमारा Pythagorean triplet का सेट है, इसका मतलब हाइपोटेनस क्या है बड़ा वाला 37 और ये परपेंडिकुलर चाहे 12 ले लो चाहे 35। तो Formula क्या होता था, हाइपोटेनस 37 का whole square is equal to 12 का स्क्वायर प्लस 35 स्क्वायर, यही हमारा Formula होता था। तो भाई 37 का स्क्वायर क्या होता है 1369 इज इक्वल टू 12 का स्क्वायर 144 प्लस 35 का स्क्वायर 1225। ठीक है, अब देखिए 144 और 1225 को प्लस करो, आंसर 1369 ही आएगा, क्योंकि 549, 246 और 1 और, और 2 और 1 3 और 1, 1369 इज इक्वल टू 1369। हाँ भाई सेट तो है, तो हमारा कंफर्म हो गया। इसका मतलब जो हमारा ये Formula आया है ये हमने वेरीफाई भी कर लिया। ये छोटी सी बात थी हमारी Pythagorean triplet की। हमें कभी भी इस फॉर्मूले का यूज नहीं करना, simple two M, M square minus one, M square plus one में अपनी एम की वैल्यू पुट करो, आंसर लो और हमको एक सेट निकल के मिल जाएगा। आप और भी क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं। अगर एम की वैल्यू 7 है तो आपका क्या सेट आएगा, एम की वैल्यू 8 है तो क्या सेट आएगा। इस तरह ही हमें अपनी एक्सरसाइज में क्वेश्चन करने हैं। तो thank you very much. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और इसी तरह प्यारी प्यारी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much.